Hello friends, welcome to MathisEasy. Friends, आज की वीडियो में हम सीखेंगे यदि a plus two a b plus b equal to eight है तो a plus b की वैल्यू क्या होगी, कैसे इसे हम निकालेंगे, कैसे सॉल्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, मैं बहुत ही आसान तरीके से बताने वाला हूं, तो प्लीज वीडियो को एंड तक देखना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले यदि आपने चैनल को subscribe नहीं किया तो प्लीज चैनल को subscribe कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लिखेंगे a plus two a b plus b equal eight. ठीक है, अब इसके बाद देखिए यहाँ पे टू ए है, यहाँ पे a है, तो हम क्या करते हैं कि सबसे पहले a को कॉमन कर लेते हैं। ठीक है, तो a को कॉमन करेंगे तो one plus two b bracket में हो जाएगा, फिर प्लस ये b इक्वल एट हो जाएगा। ठीक है, अब हम क्या करेंगे कि हमें दो भी दो भी कॉमन करना है इसमें से। ठीक है, यहां से हम दो कॉमन करेंगे तो हमें हो जाएगा यहाँ पे दो ए, और फिर दो कॉमन करेंगे, यहाँ दो नहीं है तो यहाँ पे दो भाग हो जाएगी, और यहाँ पे बी बचेगा प्लस बी बराबर एट। अब देखिए यहाँ पे ब्रैकेट में दिया हुआ है one by two plus B और यहाँ पे बी है। ठीक है, तो अगर हम यहाँ भी वन प्लस टू ऐड कर देते हैं तो हमें ये दो टर्म मिल जाएंगे और हम इनको आप कॉमन कर लेंगे। ठीक है, तो हमें दो फैक्टर मिल जाएंगे यहाँ पे। तो चलिए इसको और करते हैं आगे कैसे करना है। ठीक है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे two a one by two plus B plus B और यहाँ पे हम वन प्लस टू कर देते हैं। ठीक है, तो हमें दोनों तरफ करना होगा, left hand side right hand side को दोनों तरफ जोड़ेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे eight plus one by two करेंगे। ठीक है, अब इसके बाद क्या करेंगे, अब देखिए इसे हमें ऐसे ब्रैकेट बना लिए, ब्रैकेट में अब देखिए दो यहाँ प्लस के बाद एक ब्रैकेट हो गया, एक इधर हो गया। अब इसे हम कॉमन कर लेंगे। ठीक है, तो one by two plus B और ब्रैकेट दूसरे ब्रैकेट में टू ए हो जाएगा और प्लस यहाँ पे क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। ठीक है, और ये बराबर, अब इसे जोड़ेंगे तो कितना होगा, दो अट्ठे सोलह, एक सत्रह, सत्रह बटे दो हो जाएगा। ठीक है, अब हमें क्या करना है कि यहाँ पे क्या था, देखिए यहाँ पे था कि one by two plus B है और यहाँ पे टू ए प्लस वन है। ठीक है, तो हम ऐसा काम करें कि इसे भी टू बी प्लस वन बनाना है हमें। ठीक है, तो अगर हम दो से गुणा कर दें तो हमें यहाँ पे टू बी प्लस वन हो जाएगा। तो दो से दोनों तरफ गुणा कर दें। ठीक है, दो से गुणा करेंगे तो एक बटे दो है तो यहाँ पे एक हो जाएगा, प्लस यहाँ पे टू बी हो जाएगा। ठीक है, और इस ब्रैकेट में टू ए प्लस वन रहेगा ही, और यहाँ पे जब करेंगे तो सत्रह हो जाएगा, दो से दो कट जाएगा। ठीक है, अब क्या करना है, अगली लाइन में हम, अब अगली लाइन में हम क्या करेंगे, देखिए ये जो होता है ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन होता है। देखिए आपको हम बताते हैं, यहाँ पे देखिए एक, एक टर्म एक राशि है, एक दूसरी राशि है, तो दोनों की पावर मिलाएंगे तो एक एक दो हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे हमें ए और बी की दो दो वैल्यू मिलेगी, ठीक है। तो कैसे सॉल्व करेंगे इसे, देखिए यहाँ पे सत्रह दिया हुआ है, सत्रह को हम ऐसे भी लिख सकते हैं। देखिए सत्रह को हम ऐसे लिख सकते हैं कि नहीं, सत्रह गुणे एक लिख सकते हैं कि नहीं, ये भी लिख सकते हैं माइनस सत्रह गुणे माइनस एक, दोनों की वैल्यू सेम होती है, होती है कि नहीं। माइनस और माइनस का एक गुणा करेंगे तो प्लस हो जाता है, ठीक है। तो एक बार हम इसे सत्रह गुणे सत्रह करेंगे, ठीक है। चलिए तो हम यहाँ पे लिखेंगे टू ए प्लस वन एक ब्रैकेट में और एक ब्रैकेट में टू बी प्लस वन बराबर, अभी लिखेंगे सत्रह गुणे एक, ठीक है। अब क्या करेंगे, देखिए अब हमें एक एक की वैल्यू बराबर करनी है। तो सपोज करिए कि हम ले रहे हैं टू बी प्लस वन बराबर सत्रह और टू ए प्लस वन बराबर वन, ठीक है। अब यहाँ से हमें सोल्यूशन मिल जाएगा। अब देखिए टू बी है तो यहाँ से हम अगर टू बी बराबर अब सत्रह माइनस एक करेंगे और यहाँ से टू ए बराबर वन माइनस वन, तो यहाँ से हमें मिलेगा टू बी बराबर सोलह, तो यहाँ से बी बराबर हमें मिल जाएगा एट, ठीक है। और यहाँ से हमें मिलेगा टू ए बराबर जीरो, तो ए बराबर जीरो। तो इस तरीके से जो हमारा पहला वैल्यू आएगा a plus b बराबर एट आ जाएगा, ठीक है। ये तब आएगा जब हम सेवनटीन को सेवनटीन गुणे एक लेंगे, ठीक है। अब हमें दूसरा करना है, दूसरी वैल्यू क्या आएगी, तो माइनस सेवनटीन और माइनस वन, ठीक है। तो अब हम करेंगे यहाँ पे टू बी प्लस वन बराबर माइनस सेवनटीन, तो माइनस सेवनटीन जब करेंगे तो एक को अब इस, इस साइड में लेके आएंगे, राइट हैंड साइड में, तो टू बी, टू बी बराबर क्या हो जाएगा, माइनस एट्टीन हो जाएगा। तो यहाँ पे बी बराबर क्या हो जाएगा, माइनस नौ हो जाएगा। और ए की वैल्यू क्या आ जाएगी, टू ए प्लस वन बराबर माइनस वन रखेंगे। तो यहाँ से हमें टू ए की वैल्यू क्या मिलेगी? माइनस टू, ए की वैल्यू मिलेगी माइनस वन। इस तरीके से अब यहाँ पर a plus b बराबर क्या आ जाएगा? माइनस नौ और माइनस एक क्या हो जाएंगे? माइनस दस। तो इस तरीके से हमें a plus b की वैल्यू दो मिलेगी। एक वैल्यू ये मिलेगी a plus b बराबर एट और दूसरी क्या मिलेगी? A plus b बराबर माइनस टेन, ये दूसरी वैल्यू मिलेगी। तो फ्रेंड्स ऐसे क्वेश्चन को हमें इसी तरीके से सॉल्व करना है। तो फ्रेंड्स आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद हुई होगी। यदि आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल पे यदि पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को subscribe कर लीजिए, बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए। ऐसे ही मज़ेदार वीडियो के साथ मिलते हैं next time. Thank you, thank you so much.